नमस्कार मैं हूं किंजल और आप देख रहे हैं All News विपक्ष नीता राहूल गांधी ने सितंबर 2024 में अमेरीका का दौरा किया था और इस दौरान उन्होंने वहाँ पर पत्रकारों और वहाँ पर बसे भारतिय समुदाई के लोगों के साथ बात चीती थी उनके इस दौरे से जोड़कर ये न्यूस पेपर क्लिपिंग सोशल मीडिया पर काफी शेयर की जा रही है इस क्लिप की हैडलाइन है अमिरीकी पूछ रहे है कि राहूल भारत से है या पाकिस्तान से वहीं यूजर्स ये क्लिपिंग सेंट फ्रांसिस को स्थित एक अकबार की बता रहे है कई यूजर्स ने ये न्यूस पेपर क्लिपिंग शेयर की और राहूल गांधी पर कटाच किये अल्ट न्यूज ने इस मामले को लेकर चान्विन शुरू की और हमने पाया कि ये तस्वीर पिछले साल यानी की साल 2023 में भी राहूल गांधी के अमिरीकी दौरे के वक्त वाइरल हुई थी उस वक्त उन्होंने कैलिफॉर्निया के सैन फ्रांसिस को में भाशन दिया था विश्व हिंदू परिशद नेता सादवी प्राचे ने राहूल गांधी को भारत या पाकिस्तान से होने पर सवाल किया था आगे जब Alt News ने इस वाइरल न्यूस्पेपर क्लिपिंग को ध्यान से देखा तो पाया कि इसमें शब्दों की गलतियों के साथ साथ अलाइमेंट की भी गलतिया है वहीं क्लिपिंग में साइड पर ये अधूरा अक्षर दिखता है जो शायद हिंदी लिपिका है इसे बात को ध्यान में रखते हुए हमने इसे गूगल लैंस की मदग से हिंदी में ट्रांसलेट किया इससे हमें ये Hindi newspaper clipping के कई post मिले और जब बाद में इस Hindi अकबार की clip को lens की मदग से English में translate किया तो पाया कि ये हूँ बहु वाइरल तस्वीर से मिलती है यानि हाल में viral English clipping एक Hindi अकबार की clip का translated version है इसके अलावा कैलिफॉर्निया में हिंदी भाषा में कोई newspaper publish नहीं होता है कुल मलाकर राहूल गांदी के भारत से या फिर पाकिस्तान से होने को लेकर सवाल खड़ा करने वाली viral newspaper clipping सेन फ्रांसिसको के किसी अकबार की नहीं है कर दो